नमस्कार गुट्टी की पोटली यूट्यूब में आपका हार्तिक स्वागत है इस समय आप देख रहे हैं यूट्यूब पर गुट्टी की पोटली आज मैं आपके लिए लेटी सौक्स का एक और डिसाइन लेकर आई हूँ ये मैंने पांच नमबर के लिए बनाया है अगर आ चार फंदे इससे कम लगाएं अगर छे नमबर के लिए बनाना चाहते हो तो चार फंदे जाता लगाएं और अगर आठ नमबर के लिए बनाना चाहते हो तो इसके उपर शुरू करते समय आप आठ फंदे जाता लगाएं बूट्ट हमने यहां से बनाना शुरू किया है इस इसको बनाने के लिए पहले 8 स्लाई सीधी डाली, फिर हमने इसको जाली डालते हुए इस और लेक्याए, जाली हमने 18 डाली है, अगर आपकी उन पतली हो तो आप जाली 20 पे डाल सकते हो, नीचे का बनाने का तल्ला बनाने का तरीका बिल्कूल एक जैसा है, आप देखे, इसम सुन्दर लगती है बने हुई जाली इसको बने में केवल 52 ग्राम उन लगी है तो आए हम पूट बनाना शुरू करते हैं बूट को बनाने के लिए हमने अपनी सिलाई पर 53 स्टिचिस डाले हैं मैं एक पार आपके सामने काउंट कर रही हूँ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरह चौध हैं पंदरा सोला स्तारा अठारा उननिस बीस एक्किस पाइस देश चौपिस पच्चिस चप्चिस चप्चिस का डबल बावन और एक त्रेपन 53 फंदे डालने के बाद 8 स्लाई मैंने बिल्कुल सीथी सीथी बनाई है जिसमें ये चार सरी बन कर आई हैं एक दो तीन चार इसको मैं अपनी 11 नंबर की स्लाई पर बना रहे हूँ अब हम इतना बनाने के बाद अब मैं पहले 6 एक स्लाई आथी 26 फंदे बिल्कुल सीथे बनाऊंगे यहाँ पर मैंने दोनों और से जो मेरा सेंटर का फंदा था इथर से भी 26 फंदे छोड़के 27 फंदा और इथर से भी 26 फंदे छोड़कर 27 फंदा है यहाँ पर मैंने एक मार्कर लगा लिया है इसके बाद हम बिल्कुल पहले आथी स्लाई बिल्कुल सीथी सीधी बनाएंगे सीथी सीधी बनाते हुए हम पहले मार्कर तक बनाएंगे तो पहले मैं मार्कर तक बना लूँ फिर हम इसके उपर बनाएंगे मारकर तक बनाने के पाद थाका अपनी और करेंगे अपनी सिलाई पर जाले डालते हुए हम इस फंदे को सेंटर के फंदे को बुनेंगे मारकर का काम खत्म हो गया जालती डालते हुए एक फंदा बना लिया फिर से थाका अपनी और करके सिलाई पर जाले डालते हुए हम अपनी आगे की सारी सिलाई सीथी-सीथी बुनेंगे तो पहले मैं ये सारी सिलाई's सीथी बनालो फिर हम इसकी उपर बनाएगे एक सिलाई मैंने सीथी बनाले अब हम wrong side से पहला फंदा आपकी मर्जी है आप बुन कर उतारे या बिना बुने उसके बाद धाका अपनी ओर करके सारे की सारी स्लाई हमको उल्टी बनानी है लेकिन पहले मैं 26 फंदे बनालू फिर मैं आपको इसके उपर बतांगे यह जो हमने पिछली स्लाई पर जाली डाली थी इसको भी हम उल्टा ही बनाएंगे दो जाली डाली थी दोनों को ही हम उल्टा बनाते हुए सारी स्लाई उल्टी कम्प्लीट करेंगे तो पहले मैं इस रो को complete कर लूँ फिर हम सीथी साइड से अपने design को बनाएंगे उल्टी साइड से बनाने के बाद हम अपनी ये वाली सलाई भी बिल्कूल सीथी सीथी बनाएंगे और तब तक बनाएंगे जब तक हमारी center की हम जाली तक नहीं पहुंच जाते पिछली बार हमारे पास 26 फंदे थे इस बार हमारे पास दोनों साइड में 27-27 फंदे हैं हर बार एक फंदा बढ़ता चला जाएगा जाली तक हमने बना लिया ये हमारा center का फंदा है हमेशा ही हमको इसके दोनों और जाले डालनी है धाका अपनी और करके एक फंदा सीथा फिर से धाका अपनी और करके जाले डालते हुए ये सारी सलाई हम सीथी बनाएंगे तो पहले मैं ये सारी सलाई सीथी बना लूँ फिर हम इसके उपर बनाएंगे सीथी साइड से सारी सलाई बनाने के बाद अब हम उल्टी साइड से पहले की तारा सारी सलाई उल्टी उल्टी बनाते हुए कंप्लीट करेंगे पहले मैं इस जाली तक बना लूँ फिर मैं आपको जाली बना कर दिखाऊंगे पहले की तरह हम जाली को भी उल्टा ही बनाएंगे इसी तरह बनाते हुए पहले मैं रॉंग साइड कंप्लीट कर लूँ फिर हम सीथी साइड से अपना डिजाइन बनाएंगे सीथी साइड से भी हमने अपनी जाली तक बना लिया है अब हम यहाँ पर तीसरी बार जाली डालेंगे तीसरी बार जाले डालने के बाद यहाँ पर हम सारी सलाई सीथी बनाएंगे सीथी सलाई बनाने के बाद हमारे पास यहाँ पर पांच सलाई बन जाएंगी एक सीथी एक उल्टी एक सीथी एक उल्टी और अब यह पांचवी सलाई हम सीथी लेकर जा रहे हैं उल्टी स्लाई पर हम अपना बूट की ये वला डिजाइन स्टार्ट करेंगे तो पहले में ये वली अपनी स्लाई सारे सीधी बना लूँ फिर हम रॉंग साइट से इस डिजाइन को बनाना स्टार्ट करेंगे अब हम रॉंग साइट पर आ गए हैं यहाँ पर अब हम उल्टी साइट से अपना डिजाइन बनाएंगे पहले हम दो फंदे बना लेंगे पहले हम इन दो फंदों के बीच में से एक फंदा बनाएंगे इस फंदे को हम धीला सा बनाएंगे और अब इन दोनों फंदों को हम पीछे से एकठा एक फंदा बनाएंगे फिर से दो फंदो के पीछ में से पहले हम एक फंदा बनाएंगे और अब इन दो फंदो के पीछे से एक अठा एक फंदा बनाएंगे हम इसी तरहां से बनाते हुए पहले हम अपनी जाले तक बनाएंगे फिर हम इसके उपर बनाएंगे इसको धीला धीला बनाना है जाली तक हमने अपना सारा डिजाइन बना लिया है जाली के तीन फंदी हम हमीशा ही उटे बनाएंगे अगर हमारी साइड उटी है तो उटे ही बनाने हैं अगर हम डिजाइन बना रहे हैं तो भी हम ये तीन फंदे हमीशा उटे बनाएंगे एक बार ये तीन फंदे आएंगे और एक बार डिजाइन में ये पांच फंदे आएंगे डिसाइन हमारा तीन रो का है ये हमारी पहली रो है बिलकुल इसी तरहां से बनाते हुए पहले मैं रॉंग साइड से अपनी सारी सिलाई कम्प्लीट कर लूँ फिर हम सीथी साइड से इसके उपर बनाएंगे इस और भी डिसाइन के हमारे दो फंदे आये हैं और इस और भी जब हमने डिसाइन शुरू किया था तो दो फंदे छोड़ कर डिसाइन शुरू किया था डिसाइन बिलकुल हमारा बराबर बन कर आया है अब हम सीथी साइड से दूसरी बार डिसाइन डालेंगे पहले हम अपने दो फंदे बना लेंगे डिसाइन जैसे हमने उल्टी साइड से बनाया था बिल्कुल वैसे ही सीथी साइड से बनेगा दो फंदे छोड़ कर पहले हम एक फंदा बनाएंगे और इन दो फंदों का पीछे से हम एक फंदा बना लेंगे जैसे हमने पहले बनाया था फिर से दो फंदों के पीछ में से एक फंदा लेंगे और दो फंदों के पीछे से हम एक फंदे को सिधा बना लेंगे बिल्कुल इसी तरहां से बनाते हुए पहले हम आधा बनाएंगे जाली तक बनाएंगे फिर हम इसके उपर बनाएंगे जाली तक हम पहुँच गए हैं इस पार हम एक फंदा बनाकर धागा अपनी और करके जाली डाते हुए एक फंदा बनाया फिर से धागा अपनी और करके जाली डाते हुए हम एक फंदा बना लेंगे इसके उपर हम फिर पहले की तरह ही अपना डिजाइन बनाना शुरू करेंगे और सारे सिलाई हम इसी तरहां से डिजाइन बनाते हुए बनाएंगे तो पहले मैं ये सारी सिलाई बना लूँ फिर हम इसके उपर बनाएंगे सारी सिलाई हमने इसी तरहा से बनाते हुए कम्प्लीट कर लिये है अब हम रॉंग साइड से अपने डिजाइन को कम्प्लीट करेंगे इन दो फंदों में से हमीशा हम पहला फंदा बूलेंगे और दूसरा फंदा स्किप्ट करेंगे फिर से दो फंदों के सेट में से एक फंदा बनाएंगे और एक फंदा हम स्किप्ट करेंगे इसी तरहां से बनाते हुए, पहले मैं सेंटर की जाली तक बना लूँ, फिर हम इसके उपर बनाएंगे जाली तक हमने बना लिया, जब हमने पहली बार डिजाइन बनाया, तो सेंटर में हमारे पास तीन फंदे थे, इस बार हमारे पास सेंटर में पाँच फंदे हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच फंदे बनाने के बाद, फिर से हमारा डिजाइन पहले के तरह शुरू होगा, पहला फंदा बना लेंगे, दूसरा फंदा हम स्किप्ट करेंगे, फिर से पहला फंदा बनाएंगे, दूसरा फंदा स्किप्ट करेंगे, इसी तरहां से बनाते हुए, हम रॉंग साइ से अपनी जुराब बनाने शुरू करेंगे यहां पर एक बार हमारा डिसाइन बिल्कुल कम्प्लीट हो गया है इसकी उपर हम अपनी बिल्कुल सीथी स्लाइब बनाएंगे हर फंदे से हमको सीथा फंदा बनाना है कोई डिसाइन नहीं डालना इसी तरहां से बनाते हुए पहले हम जाली तक बना लें फिर हम इसके उपर बनाएंगे जाली तक हम आ गए हैं अब हम फिर से यहां पर जाली डालते हुए अपने सारी सिलाइ सीथी बनाएंगे जब हम यह सिलाइ सीथी बना लेंगे तो इसके उपर फिर उल्टी फिर सीथी फिर उल्टी फिर सीथी इस तरह से बनाते हुए हम यहां पर साथ सिलाइ बनाएंगे एक सिलाइ मैं बना रही हूँ छे सिलाइ हम और बनाएंगे तो पहले मैं यहां पर छे सिलाइ और बना लू जब हम यहां पर छे सिलाइ बनाएंगे तो हमारे पास यहां पर आठ जाली बन जाएंगी एक दो तेन चार पांच्वी हमने अब फिर डाली है, तीन जाली हम और डालेंगे, तो यहाँ पर आठ जाली बन जाएंगी, और फिर हम दुबारा से साथ सलाई बनाने के बाद, उल्टे साइड से अपने डिजाइन को फिर से बनाना शुरू करेंगे, तो पहले मैं साथ सलाई बनानू, फिर हम इसके उपर बन साथ सिलाई बनानी है अब हम यहां से फिर से उल्टे साइड से अपना डिजाइन बनाएंगे इस बार हम शुरू के दो फंदों से अपने डिजाइन को शुरू करेंगे डिजाइन बिल्कुल पहले की तरह ही बनाना है दो फंदों के पीछ से एक फंदा और इन दो फंदों को पीछे से हम इकठा एक बनाएंगे फिर से दो फंदों का एक फंदा और इन दो फंदों को हम पीछे से बनाएंगे इसी तरहां से बनाते हुए पहले मैं अपना डिजाइन जाली तक बना लूँ फिर हम इसके उपर बनाएंगे जाली तक हमने बना लिया जाली के तीन फंदे पिछली बार की तरह हैं हम उल्टे बनाएंगे इसके बाद फिर से हम अपने डिजाइन को बनाते हुए सारी सलाई इसी तरहां से बनाएंगे और एक बार हमने जाली ताल कर साथ सलाई बना ली है अब हम दूसरी बार अपना डिजाइन की जाली डाल रहे हैं और साथ सलाई बनाएंगे फिर से हम एक बार अपने डिजाइन को बनाएंगे और साथ सलाई बना लेंगे तो पहले मने अपना बूट इतना कंप्लेट कर लो फिर हम इसके उपर बनाएंगे इतना बनने में हमारे पास जाली जो है वो अठारा बनेंगे अगर आप चाहो अगर आपकी उन पतली है तो आप दो जाली और पिटाल सकते हो तो पहले मैं इतना बनालू फिर हम इसके उपर पूर्ट बनाएंगे अब हम यहाँ पर तीसरी बार डिसाइन बनाने लगे हैं एक दो तीसरी बार डिजाइन बनाएंगे साथ सिलाई के बाद जब हमने पहली बार डिजाइन बनाया था तब भी हमने दो फंदे छोड़ने के बाद बनाया था तीसरी बार भी डिजाइन हमारा दो फंदे छोड़ने के बाद बनेगा दूसरी बार डिजाइन हमारा एक फंदा छोड़ने के बाद बनेगा डिजाइन बिलकुल हमको वैसे ही बनाना है बस पहली और तीसरी बार हमको दो फंदे छोड़कर अपने डिजाइन को बनाना है तो पहले मैं ये सारा डिजाइन कम्प्लीट कर लो फिर हम इसके उपर अपना डिजाइन कम्विट करेंगे। यह डिजाइन बना लो और साथ सलाई फिर से हम अपने एक सीती, एक उल्टे की बना ले फिर हम इसके उपर अपनी जुराप बनाएंगे। यहां पर हमने अपना डिजाइन तीन बार कंप्लीट कर लिया है एक दो और तीन तीसरी बार हमने साथ सलाई बना ली है और यहां से हमने अपने फंदे भी बढ़ाए है इसके बाद इसके उपर अब हम नो सलाई बिल्कुल सीधी सीधी बनाएंगे यह हमारी पहली सीधी सलाई है इसको गिनते हुए नो और इसके उपर आठ हम सलाई बनाएगे बिल्कुल सीधी सीधी बनानी है जब हम यहां पर नो सलाई बनाएगे तो हमारे पास इस तरह की यहां पर पाँच लाईने पाँच सरी बन जाएंगे तो पहले में यहां पर नो सलाई बिल्कुल सीधी सीधी बनालू फिर हम इसके उपर बूट बनाएगे यहां पर हमने अपनी नो सलाई बिल्कुल कम्प्लेट कर ली नो सलाई कम्प्लेट करने से यह हमारी पाँच लाईन बन गई है एक, दो, तीन, चार, पाँच इसके बाद मैंने आथी सलाई और बिल्कुल सीधी बनाई है इस तरफ मेर पास 45 स्टिचिस है इस तरफ मेर पास 44 स्टिचिस है यह एक सेंटर का फंदा जो था वो मैंने अपनी इस सलाई पर लिया है इसको अब हम ऐसे सीथी साइड अंदर करते हुए फोल्ड करेंगे और यहां से हम एके करके अपनी सारे फंदे बंद कर लेंगे इस और से पहली बार हम दो फंदे लेंगे तो हमारे शुरुवात से ही फंदे बराबर हो जाएंगे और एक फंदा हम इधर से सीधा बना लेगे अब हम इस फंदे के उपर अपने ये दोनों फंदे पलट देंगे फिर से एक फंदा हम उतार लेंगे और इस सलाई से हम एक फंदे को सीधा बना लेंगे और ऐसे इसके उपर दोनों फंदों को एक के करके पलट देंगे फिर से एक फंदा उतार लेंगे एक फंदा हम बना लेंगे और एक एक करके दोनों फंदों को हम इसके उपर पलट देंगे इसी तरहा से बन करते हुए पहले हम अपने सारे फंदे बन कर लें फिर हम इसके सिलाई करेंगे तो हमारी जुराब बिलकुल कम्प्लीट हो जाएगी तो पहले मैं सारे फंदे बन कर लेती हूँ इसको हमको भाइट बन नहीं करना यहाँ पर हमने सारे फंदे बन कर दिये हैं धागे को हम काट देंगे इसको भी हम सुई से अंदर करने के बाद अब हम यहाँ से इसकी सिलाई शुरू करेंगे सिलाई हमको अपने जहाँ से हमने फंदे डालने शुरू किये थे वहाँ से लेकर इस ओर आएंगे अगर हम यहाँ से लेकर इस ओर जाएंगे तो हमारा यहाँ से बूट जो है उपर नीचे हो जाएगा इसलिए हमेशा हम बूट की सिलाई यहीं से उपर से स्टार्ट करेंगे पहले एक बार हम पक्का कर लेंगे पक्का करने के बाद इसको हम सीधा कर लेंगे और अपने बूट को भी हम सीधा कर लेंगे सीधा करने के बाद अब हम यहां से अपने बूट की सिलाई करने शुरू करेंगे सीधी साइट आमने सामने रख कर हम अपने बूट की सिलाई करेंगे एक बार हम इसे एक साइट से लेंगे और एक बार हम दो थागे या एक चेन हम एक साइट से लेंगे बस इसी तरीके से हमको सिलाई करते हुए अपने बूट की सारी सिलाई कम्प्लीट करनी है तो पहले में ये सारी सिलाई कम्प्लीट करनो फिर हम हमारा बूट बिलकुल कम्प्लीट हो जाएगा बूट बनकर बिलकुल तैयार हो गया है सिलाई करने के बाद आप देखिए इसकी शेप कितनी सुन्दर बनकर आई है हर और से बिलकुल एक सार बूट बनकर आया है अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें कमेंट्स करें अगर बहुत अच्छा लगा हो और यूसफुल लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें जल्दी ही मिलेंगे गुट्टे की पोटली में एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए देखते रहें गुट्टे की पोटली नमस्कार धन्यवाद